प्रेरणा कथा। ऐसा हो दोस्त। चैतन्य महाप्रभु के एक बहुत ही घनिष्ठ मित्र थे। उनका नाम रघुनाथ शास्त्री था। दोनों बहुत सा समय साथ ही बिताते थे। एक बार दोनों मित्र एक नाव से यात्रा कर रहे थे। रघुनाथ शास्त्री संस्कृत के बहुत बड़े विद्वान थे और संस्कृत भाषा के बारे में और संस्कृत में बहुत कुछ लिखते रहते थे। उन्हीं दिनों चैतन्य महाप्रभु ने भी न्याय शास्त्र पर एक बहुत ही उच्च श्रेणी का ग्रंथ लिखा था। वो शायद न्याय के बारे में लिखे गए तब तक के सभी ग्रंथों में श्रेष्ठ था। चैतन्य महाप्रभु ने अपना न्याय शास्त्र के बारे में लिखा हुआ वह ग्रंथ रघुनाथ शास्त्री जी को दिखाया। उस ग्रंथ को थोड़ा पढ़ने के बाद रघुनाथ शास्त्री जी के चेहरे पर निराशा और उदासी छा गई। उनकी आंखों में आंसू आ गए। चैतन्य महाप्रभु बहुत ही हैरान हुए और उन्होंने पूछा कि रघुनाथ शास्त्री जी क्यों रोने लगे थे? रघुनाथ शास्त्री जी ने कहा, मेरे मित्र, मैंने भी एक बार न्यायशास्त्र पर एक ग्रंथ लिखा था और मैं मानता था कि मेरा ग्रंथ सबसे अच्छा था, परंतु आज तुम्हारे इस ग्रंथ को पढ़कर ऐसा लगता है कि मेरा लिखा ग्रंथ तो तुच्छ है। चैतन्य महाप्रभु ने अपना लिखा हुआ न्यायशास्त्र के बारे में ग्रंथ अपने मित्र के हाथ से वापस ले लिया और कहा, बस इतनी सी बात के लिए तुम निराश और दुखी हो गए मेरे मित्र। यह कहकर चैतन्य महाप्रभु ने अपने ग्रंथ को टुकड़े टुकड़े करके नदी में फेंक दिया। उनका मित्र उनका मुंह ही देखता रह गया। मित्रों, ऐसे भी मित्र हुआ करते थे जो अपने मित्र की खुशी के लिए बड़े से बड़े बलिदान कर देते थे, पर अपने मित्र की आंख में आंसू नहीं आने देते थे। दुर्भाग्य है कि आज मित्रता के अर्थ बहुत ही सीमित हो गए हैं और मित्रता की कसौटी तय करने में धन ही सबसे बड़ी चीज बन गया है। आज ऐसे समर्पित मित्र कहाँ मिलते हैं? बहुत बहुत धन्यवाद।